जिस nagpur शहर में कुछ महीने पहले तक कोविड 19 संक्रमण से हाहाकार मचा था, उस शहर में सोमवार को देशव्यापी महाटीकाकरण अभियान के पहले दिन मात्र 11,231 लोगों को ही टीके लगे हैं। nagpur में टीके की कमी की दलील देते हुए आज 18 प्लस का टीकाकरण नहीं किया गया।
मध्य प्रदेश के इंदौर शहर में सोमवार को एक दिन में दो दशमलव बारह लाख टीके लगे हैं, लेकिन nagpur में नियोजन की कमी और टीके की कम उपलब्धता की दलील देते हुए महज ग्यारह हजार लोगों का ही टीकाकरण हुआ। बिना टीकाकरण के कोविड 19 को हराना संभव नहीं है। nagpur शहर की आबादी करीब 30 लाख है, लेकिन इसमें से मात्र पाँच लाख इकसठ हजार नागरिकों को ही पहला टीका लग पाया है, जबकि एक लाख अट्ठासी हजार आठ सौ अट्ठानवे नागरिकों को दूसरा डोज लग सका है। सोमवार को nagpur में कुल ग्यारह हजार दो सौ इकतीस टीकों में से आठ हजार तीन सौ छियानवे टीके 30 से 44 वर्ष आयु के नागरिकों को लगा। वहीं nagpur ग्रामीण में कुल नौ हजार एक सौ तिरानवे टीके लगे। इनमें 30 से 44 वर्ष आयु वर्ग के छह हजार सात सौ तिरासी लाभार्थी है। खास बात यह है कि 18 से 44 वर्ष आयु वर्ग का समूह केंद्र सरकार ने तैयार किया है, लेकिन राज्य सरकार ने 30 से 44 वर्ष का नया ग्रुप बना दिया। पिछले 3 दिनों में संबंधित आयु वर्ग के पच्चीस हजार इक्यानवे लाभार्थियों का टीकाकरण हुआ है। शहर के 105 केंद्रों पर टीकाकरण किया जा रहा है, जबकि लोगों की संख्या को देखते हुए केंद्रों की संख्या बढ़ाने की जरूरत है। 30 लाख की आबादी के हिसाब से देखें तो nagpur शहर में 20 जून तक मात्र अठारह दशमलव सत्तर फीसदी आबादी को पहला डोज लग पाया है। यह रफ्तार काफी कम है। टीके की उपलब्धता और केंद्रों की संख्या बढ़ाकर ही कोविड संक्रमण को हराया जा सकता है, अन्यथा nagpur शहर को तीसरी लहर के कोप से कोई बचा नहीं पाएगा। इसलिए तेज गति से शहर वासियों का टीकाकरण जरूरी है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहट के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।